हेलो एवरिवन, welcome back to my channel सना फेशन आज मैं आप लोग के लिए narrow pen with kurtis के designs लेकर आई हो इस वीडियो में ने different different color and different different pattern के narrow pen with kurtis के design को include किया है आप लोग चाहें तो इस टाइप से silk fabric या फिर brocket fabric का use करके अपने रिये designer suit तेयार कर सकती है इन सब इस suits को आप लोग किसी family gathering या फिर छोटे मोटे function में easily wear कर सकती है आप लोग planned fabric purchase करके इस type से गोटे का use भी कर सकती है अगर आप लोगोंने मेरी गोटा पटी work की पहली वीडियो नहीं देखिये तो मैं आप लोगों को यहाँ पर उसका link दे रही हूँ आप लोग आई बटन पर जाकर उस वीडियो को भी देख सकती है आप लोग Oliver suit के साथ contrast दुपट्टा भी रख सकती है यह आपके लिए काफी अच्छा रहेगा लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जिनको Oliver suit नहीं अच्छे लगते हैं contrast दुपट्टे के साथ तो वो इस तरह से same ही color में रख सकती है मैंने यहाँ plant fabric से बनी कुर्थी और पैंट के साथ printed दुपट्टे को include किया है तो आप लोग भी इस तरह से अपने लिए printed दुपट्टे का यूज करके अपने लिए designer suit त्यार कर सकती है यहाँ इस वीडियो में आप लोग को color combination का idea भी easily हो जाएगा कि आप लोग को किस color के साथ किस type की और किस color के अपनी paint रखनी है वैसे तो एक white color ऐसा होता है आप लोग उसको हर किसी color के साथ चला सकते हैं लेकिन मैंने यहाँ पर आप लोग को पूरी कोशिश किये कि आपको all over color में भी दिखाऊं और contrast color में भी आप लोग को दिखाऊं side slit दे कर इस तरह से अपनीने कुर्टे त्यार कर सकती है या फिर आप लोग के पास कोई cotton का फैबरिक रखा है जिसमें इस तरह से strip आ रही है तो आप लोग उसको ऐसे color वाला neck बना कर complete कर सकती है जिन girls ने narrow pen अभी तक try नहीं की है तो मैं उन लोग को बताना चाहती हूँ तो आप लोग प्लीज इस बारे narrow pen को ज़रूर try कीजिएगा यह दिखने में बहुत जादा stylish लगती है जब हम narrow pen को wear कर लेते हैं तो हमें बहुत जादा अच्छा फील होता है और आप लोग अगर इस बारे narrow pen try करेंगे तो trust me guys यह बहुत जादा आपको stylish look देगी